काश्नी परवार चैनल में आपका स्वागत है बड़े हर्श्की बात है मेरी जौपड़ी के भागे आज खुल जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे आएंगे, राम आएंगे जोपड़ी के भागे आज खुल जाएंगे राम आएंगे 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 राम आएंगे अखन्द भंडारा पहले रामायन के पाठ तरवाया गया था अब जो है अखंड बंडारा चला है सब्जी पूरी रायता बड़े हर्ष के शाथ सब लोग बड़े प्रशंता से सब परसाथ पा रहे हैं देखों बच्छे लोग यहीं बेट करके ही जमिन पे हैं को सबको भार पेट पूरा बोजन कर आया जाएगा अब को यह को यह हैं अब यह जिली निकल लए है कहीं भोजन परसादी हो रही है ऐसा पार कर चला है एक ही गामे आज की वे लूते गामे ही कम से कम जाएंगे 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 पूरा देश ग्राम में हो गया है देश को खितना आनन्द आ रहा है ऐसे बालू पड़े धीपाबली तो फिर भी पीकी लगती है धीपाबली से भी ज्यादा प्रोग्राम बनाए जा रहा है दुबारा दुबारा राम एक वार बाल रूप के आ गए हमारे यहां एसा लग रहा है आनन्द ही आनन्द आ रहा है चका चक रहा है आचार जी हमारे आख पंड़े निया अब आ रह रहे हैं यह वी प्रोग्राम करवा कर रहें आख कर्णरा आख पाट बढ़िया बहुत बढ़िया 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 ओर देखा डिए जो कि मैं अ हर मनुष्य को हर जीवधारी को यहां आज ऐसा लग रहा है कि जैसे भगवान साच्छात बाल रूप में आ गए हैं है कितनी खुशी हो रही है जिसका कोई वर्डन नहीं किया जा सकता है शब लोग लेकर के बोजन परसाधी करवा को जैसी न यूझे लौन डेजसीन जैसी रादी शिराद विघ्र ॐ पूरी बन रही है काफी ज्यादा बीड़े और काफी टेस्टी प्रसाद बनाये और प्रसंशकों को काफी आनंदार आए से खाने में इसलिए काफी समय लग रहा है वहां पर बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जो को कारकरता लगे हुए है अपने अपने कार पर प्रसंश्री राम नाम की ध्वनी खुजोर से चल लगी है एक ही गाउं यह उत्तर प्रदेश का गाउं है मीतई जिसमें है मीतई जिला हात्रस पड़ता है जो ब्रजव छेत्र में आता है ब्रजचेत्र का यह गाउं मीतई इसमें एक ही वार में कम से कम 20 जगे पर अखंड रामाण का पाठ करवाया गया है बंडारा भी चल ला है यहाँ बेंक के पास में शभी की सोजनिश्य अखंड बंडारा परसाथ सबजी पूरी रायते का बना हुआ है आज तो ऐसे मालूम पड़ रही है कि साच्छात्राम फिर द्वारा से आगे दोगों कितनी खुशी होती है भगवान स्वेम आ रहे हैं हमारे यहाँ दशन तहने के लिए ओह ओह वाई वेरा सब बहुत ही अच्छी प्रसंसा कर रहे हैं बड़ा अच्छा परसाथ बना हुआ है और एसे नहीं दो दो पूरी चा चार पूरी खाएंगे को भर भर के पेट खाएंगे और यह जब तक चलता रहेगा इश्वर की इच्छा जब तक रहेगी जब तक यह बंडारा यहाँ चलता रहेगा शब लोगों को परसाथ अच्छा खिलाया जाएगा बगवान से प्राटना है ऐसे ही कारकरम करवाते रहें बहुत अच्छा लगता है अभी तो एक ही का जन्म दिखाई दे रहा है हमें राम का ही मर्यादा पुरसोतों में मर्यादा में रह करके उन्होंने ले गए उचरे चौदे बर्स के बनुबास के बाद अब कुछ ऐसा महसूस हो रहा है दोवाराशे के ये लगवख पांसो बर्स लगवख हो रहे हैं पांसो बर्स से ये युद्ध चला था भगवान को घर से बेघर कर दिया था आतातायों ने वो आतातायों के उपर अब तो एक ऐसे बीर आये हमारे यहां मोधी और योगी जो हिंदू राष्ट को फित द्वरा से जागर्ण कर दिया है के हिंदू भी कोई होता है और भगवान राम को उनका नया घर बना करके दे दिया है खेर हमारे सामर्थ क्या होती है जीब की मनिश्य की वो सारे शबखिर कर रहा है सबका भरण पोशन ना पीने का लेकर के सबकी विवस्ता बुक करता है अब द्वारा अभी कुछ समय और थोड़ा से लग जाएगा और उसके बाद भगवान क्रिश्न की वो भी हमारे द्वारा से उनका महल बन करके घर बन करके उनको भी पदराय जाएगा काशी भी भिश्वनात भारे भुलेनात हमारे तीन देम बहुत मुख्य हैं राम कृष्ण और भुलेनात इनके लिए तो हम पूरा सनातन धर्म ने जोड़ लगा दिया है सनातन बैसे तो सभी है यह नहीं कर सनातन एक ही हो सनातन उसे कहा जाता है जो सुरू से है और एंड तक रह मते हैं कि सनातन को हम नश्ट कर देंगे यह कर देंगे वह कर देंगे कैसी भाब रहे हैं उन लोगों के विचारों के इश्वर उनको सद बुद्धी दे और शब को जो पेड़ना दे के आगे भढ़ने के लिए इस शेत्र में और जो राम का नहीं वो किसी काम का भी नहीं जो राम का है वही तो राज कर रहा है संसार पर, देखो तो सही, और यह बिरोधी हैं, यह बिरोधी वाहबाले हैं, वो कहा हैं, एक आंत्म बेटे हुए हैं, कुछ तो ऐसे थे, किसी का नाम क्या लिया जाए, एक ने तो यहां तक कह दिया था कि मैंने राम भक्तों पर गोली चलवाई अरे दुष्ट तो हिंदू धर्म में परवात्मा ने तुझे कैसे जनम दे दिया रामभक्तों पर ही गोली चलवादी और कोई भी सरकार ऐसी नहीं आई कि जो है ये करवादे कि उसका जो है बद करवादे कहीं बंद करवादे किसी जेल में डलवादे और सत्ता का प्रभाव था उसके पाश तो बूल गया तो सत्ता की प्रभाव को देखो तो सही कहां तक करता है जाने कितने ही जन्मों तक 84 लाग कहते हैं जाने कितने ही जन्मांतर तक उससे तो नरक में नरक में भी जगे न मिले करके कीट पतंगों की उस्षियोनियों में जाएगा जिसे भोजन के लिए का विवस्ता नहीं हो पाएगी यह हमारे शास्त्री जी पंडी जी महराज है यह जा रहे हैं देखो भोजन परसादी करवाई है इन्होंने ही हवन करवाया था यग करवाया है यहां पर अकंड रमायर का पाट शुरू करवाया था जैसरी किष्णा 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 जै